नमस्कार सभी मित्रो चैनल कहानी की पोटली पर आप सभी का स्वागत है आपके प्यार और नेह की खातिर हर रोज एक नई ज्यान वर्धक कहानी आपके सामने प्रस्तुत है एक बार की बात हैं बीर्बल रास्ते से गुजर रहे थे कि तभी उन्हें किसी के रोने की आवास सुनाई दी उन्होंने जब चारों और देखा तो उन्हें एक बुढ़ा आदमी दिखा बीर्बल ने उसके पास जाकर देखा तो पताचला कि ये तो राजा अकबर के बगीच का मटका रखा हुआ था जो की अब वहाँ नहीं हैं बीर्बल ने उनकी बात सुनी और फिर कहा आप चिंता न करें आपका मटका आपको मिल जाएगा इतना कहकर बीर्बल वहाँ से चले गए और सोचने लगे कि आखिर मटका कौन निकाल सकता है क्योंकि उस बगीचे में तो केवल माली जिसका मटका चोरी हुआ राजा अकबर और बीर्बल ही जा सकते हैं इन तीनों के सिवाए उस बगीचे में और किसी को जाने की अनुमती नहीं है, बहुत सोचने पर बीरबल को याद आया की जड़ी बूटी लेने के लिए कहीं शाही हकीम तो बगीचे में नहीं आए इसका पता लगाने के लिए बीरबल ने अकबर से कहकर हकीम को महल में बुलाने को कहा, हकीम को अकबर ने महल में आने का आदेश दे दिया गया हकीम के महल में आने से पहले बीरबल ने महल में मौजूद मंत्रियों से पूछा की कौन-कौन हकीम जी से अपना इलाज करवा रहा है तब एक मंत्री ने बताया की उसका पेट खराब हुआ था जिसका इलाज हकीम जी कर रही है उपचार के लिए उन्होंने आम के पेड की जर से बनी दवाई दी हैं हकीम जी महल में पहुँच जाते हैं तो बीरबल उनसे कहते हैं हकीम जी मुझे पेट दर्थ की परेशानी हो गई है इसके लिए आपके पास कोई दवाई हो तो मुझे दे दीजिए जिससे की ये जल्दी से जल्दी खीक हो जाए इतना सुनकर हकीम जी बोले मेरे पास एक ऐसी दवाई हैं जिससे की आपका पेट का दर्थ ठीक हो जाएगा मैंने ये दवाई मंतरी को भी दी थी लेकिन ये दवाई कवेल शाही बगीचे में लगे आम के पेड की जर से ही बन सकती है जैसे ही हकीम जी ने ये कहा बीरबल तुरंट समझ गए की मटका इन्होंने ही निकाला है बीरबल ने कहा अब आप सिक्कों से भरे मटके के बारे में खुद बताएंगे या हम अपने तरीके से पूछें हकीम ने कहा हुजूर मुझे माफ कर दीजिये मुझे लगा ये मटका बहुत पहले का दबा हुआ है इसलिए मैंने उसे निकाल लिया अकबर ने बीरबल की तारीफ करते हुए कहा तुमने आज फिर अपनी बुद्धिमानी से मटका चोरी करने वाले को पकड़ लिया मटका चोरी करने की वजह से अकबर ने हकीम से शाही पद छीनने का आदेश दिया लेकिन बीरबल ने कहा इन्होंने तो सच बता दिया था इसलिए उन्हें सजा नहीं मिलनी चाहिए जिस माली का मटका चोरी हुआ था उसे महल में बुलाया गया और उससे पूछा की मटके में क्या था माली ने बताया 120 सोने के सिक्के बीरबल ने कहा ये आपकी गलती थी कि आपने मटके को जमीन में छुपाया इसलिए आपके मटके में से 10 सिक्के हकीम जी की सक्चाए के लिए इन्हें दिये जाते हैं ताकि आगे से कोई ऐसी गलती न करे बीरबल का ये तर्क सुन राजा अकबर बहुत खुश हुए।